पट्टा से राची तक चलाई जाने वाली वंदे भारत एक्सप्रिस को लिखर अब एक नई जानकारी सामने आई है इस ट्रेन का उद्गाटन अब 26 जून के बदले 27 जून को होगा इसका उद्गाटन प्रधानमंतुरी नरेंदर मोदी ओनलाइन हरी जंडी दिखा करेंगे उद्गाटन समारो राची जंगसन पर होगा इसलिए इसकी रैक को पहले ही राची पहुचा दिया गया तो राची जंक्सन पर वंदे भारत एक्सप्रिश का उद्घाटन समारों होगा वर्चुली देश के प्रधान मंतुरी नरेंदर मोदेश ट्रेन को हरी जंडी दिखाएंगे पहले इसका उद्घाटन 26 जून को होना था लेकिन अब नई तारीख जो सामने आई है उसकी मुताबिक 27 जून को वंदे भारत एक्सप्रिश का प्रधान मंतुरी ओनलाइन हरी जंडी दिखाएंगे और इसके लिए पहले ही सारी रैक जो है वो राची पहुँचा दिये गए हैं उद्घाटन समारों जो है वो राची जंक्शन पर होगा राची में सिक्षा पह भागी और से बैक टू स्कूल कैमपेंग सुरू किया गया है एक महिने तक चलने वाले इस कैमपेंग की माधिम से स्कूल छोड़ चुके बच्चों को फिर से स्कूल में दाखिला दिलाना उद्देश यह है इसे लेकर राजधानी राची के जिला स् में कारिकरम कायोजन हुआ जिसमें संबंधित पदाधिकारियों को फिर से बच्चों को स्कूल आने को लेकर दिशा निर्देश दिये गए सब की भागेदारी जितने जनप्रदिनीदी हैं सब की भागेदारी हो और गाउं गाउं में यह माहौल बने एक आंदोलन का रूप ले और यह अभ्यान एक महीने का चलने वाला है और पिछले साल भी चला था काफी अच्छा रहा था लेकिन हमारी सबसे बड़ी चिंता य सब की भागेदारी हो इसमें हम चाहते हैं कि बढ़ चड़ के हमारे जो समुदाय की जनप्रदिनी लोग हैं और बच्चों को घर घर यह माहौल बने कि बच्चा स्कूल आए और अच्छी सिक्षा गुनवर्ता पुनशिक्षा प्राप्त करें पट्ना से राची तक चलाई जाने वाली वंदे भारत एक्सप्रिस को लिखर अब एक नई जानकारी सामने आई है इस ट्रेन का उधगाटन अब 26 जून के बदले 27 जून को होगा इसका उधगाटन प्रधानमंतुरी नरेंदर मोदी ओनलाइन हरी जन्री दिखा कर करेंगे उधगाटन समारो राची जंकसन पर होगा इसलिए इसकी रैक को पहले ही राची पहुचा दिया गया है तो राची जंकसन पर वंदे भारत एक्सप्रिस का उधगाटन समारो होगा वर्चुली देश के प्रधानमंतुरी नरेंदर मोदे इस ट्रेन को हरी जन्री दिखाएं और इसके लिए पहले ही सारी रैक जो है वो राची पहुचा दिये गए हैं घाटन समारो जो है वो राची जंक्शन पर होगा